रोज पांच खजूर उखाओ और अपनी योवन शक्ति बढ़ाओ आज मैं बात करने वाला हूं खजूर उखाने की खजूर बहुती बेस्ट योवन शक्ति वर्दक है आयर वेदा में युनानी में चरक सहीता में उसको बहुत महत्वत दिया गया है खजूरे ड्राएफ उट है अक्सर हमारे घर में भी हम लाते रहते बाजार में कभी भी मिल जाता है खजूर में बहुत जादा मातला में जिंक रहता है जिससे टेस्टोस्टोस्टोन लेवल बढ़ती है जो sex hormone है जिससे इच्छा बहुत बढ़ जाती है खजूर एक्चुली आयरुवेदा में और रुदानी में स्पर्म क्वांटिटी और क्वालिटी के लिए खाने के लिए रेकमेंड किया है मतलब शुक्रान हुझा है उसकी गुनवत्ता और उसके हल्चल बढ़ाने में खजूर बहुत महत्वग है खजूर में सेलीनियम से स्पर्म क्वालिटी और स्पर्म क्वांटिटी वह बढ़ जाती है खजूर में मैगनेशियम है जिसके वजह से स्ट्रेस तनाव कम हो जाता है और हमारे बोड़ी में ब्लड सरिकुलेशन बहुत अच्छा होता है जो लेंगिक कठोटा के लिए काम में हैं खजूर में विटामिन बीशी बहुत अच्छे मातरा में जिससे में एनर्बी लेक्ट मिलगया कई फ्रक्ट्रोज छाला मात्रा में है इसलिए इंस्टंट अंजी नहीं घ्याती है और फ्रक्ट्रोज पहले हो जला मातरा में है इसलिए डायबेटीस जिनको उन्हों नह ज्यादा मिलते है ज्यादा एक्टिवेट होते है और वो लेंगिक नौर स्टिमूलेशन को मदद करते है ब्रेन के नौर सिगनल से तो इसलिए ब्लेड़ फ्लो बढ़ता है लिंग में और उसके वज़े से कट्रताने में फायदा होता है खजूर में फ्लेवोनाइड से पांच खजूर आपने लेना है और रात recept रखना है सुआ Him 같은데 कि वह गलास दूर हुआ और पिलो और जो नीचे पल रहेगा उसको चभाँ और उसको जब बीशे गुटलियां जो है उसको मिरंत शक्तुर आप खाते हैं और देड़ महने तक रोज आप एक ग्लास दूद में जैसा में बता है वैसा करते हैं तो डेफिनेटली आपको यवन शक्ति में मतलब शिघर पतन में और स्टैमिना ठिकने में बहुत फायदा होगा सबसे बेस टाइम कौन सा है खजूर खाने का सबसे बेस टाइम है सुबह होगा तो आप रोज चार से पांच खजूर खाने का है अब समझो यह दूद में डालना पकाना यह नहीं हुआ तो सिर्फ आप प हुआ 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 है